हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। दो राज्यों की vacancy की बात करने वाले हैं इस वीडियो में। दोनों ही जो vacancy जारी हुई है सैनिक स्कूल से, सैनिक स्कूल तिलैया से vacancy आई है और दूसरी vacancy सैनिक स्कूल झांसी से आई है। सैनिक स्कूल आवासीय विद्यालय रहते हैं, रेजिडेंशियल स्कूल। यहाँ पर वेतन के साथ में शिक्षकों को आवास की, रेजिडेंस की सुविधा भी जो है प्रोवाइड की जाती है। तो सभी पोस्ट पर vacancy जारी की गई है। एक एक करके दोनों ही राज्यों की vacancy को हम देखेंगे। यदि आप आवेदन कर सकते हैं तो अंत तक जो है वीडियो देखिएगा, समझिएगा कैसे जो है आवेदन करना रहेगा। सबसे पहले हम बात करेंगे Sainik school Tilaiya, ministry of defence residential school है। दूसरा हम बात करेंगे सैनिक स्कूल झांसी। सबसे पहले सैनिक स्कूल तिलैया की जो vacancy है, अनाउंसमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर ही आप लोगों को नजर आ जाएगा vacancy फॉर वेरियस पोस्ट, इस पर क्लिक करेंगे। सैनिक स्कूल जो है कोडरमा झारखंड में है। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है इसमें। टीजीटी सोशल साइंस की एक पोस्ट है, टीजीटी जनरल फिजिक्स की है, जनरल साइंस में फिजिक्स की है एक पोस्ट ओबीसी कैटेगरी के लिए, और सोशल साइंस में भी जो है ओबीसी कैटेगरी के लिए है। टीजीटी मैथ्स की vacancy है, अनरिजर्व कैटेगरी की एक पोस्ट, काउंसलर की है एक post, band master, ward boy and matron की एक एक vacancy है। ठीक है, क्वालिफिकेशन जो है ये इन्होंने कहा है ग्रेजुएशन के साथ में अगर सोशल साइंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन में geography, history, economics, political science, जिसमें से geography या हिस्ट्री एक होना जरूरी है, और तीनों साल आपने जो है ये सब्जेक्ट पढ़े हों। नेक्स्ट जो है बीएड मांग रहे हैं। दूसरा जनरल साइंस फिजिक्स टीजीटी के लिए बैचलर डिग्री और इनमें से दो subject mathematics, chemistry, electronics, computer science and statistics, दो सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए। मैथ्स के लिए physics, chemistry, electronics, computer science and statistics, इनमें से दो सब्जेक्ट अगर आपने बीए ऑनर्स मैथ्स से किया है या बीएससी ऑनर्स है uh, किसी भी सब्जेक्ट से, तो math are not eligible for the post of TGT math, तो जो है बिल्कुल एलिजिबल नहीं होंगे। काउंसलर के लिए कहा है एमए या एमएससी आपने psychology में किया हो बी, और साथ में जो है बीएड या फिर एमएड या फिर आपने psychology में जो है डिप्लोमा। अब देख लेते हैं क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन के लिए जो है आपका ग्रेजुएशन प्लस बीएड मांगा जाता है। एसएसटी के लिए यहाँ पर कहा है कि geography के साथ में इनमें से जो है एक सब्जेक्ट आपका होना जरूरी है स्नातक में, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस, या फिर आपने हिस्ट्री अगर ग्रेजुएशन में पढ़ी है तो उसके साथ में geography, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस हो सकती है 50% मार्क्स के साथ में।
आपके तीनों साल जो है आपने पढ़ी होनी चाहिए। टीजीटी जनरल साइंस के लिए फिजिक्स के साथ में आपका एक सब्जेक्ट यहाँ पर मैथमेटिक्स या केमिस्ट्री या इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर साइंस या स्टैटिस्टिक्स अगर है तो आप अप्लाई कर पाएँगे। टीजीटी मैथ्स के लिए मैथ के साथ में इनमें से एक सब्जेक्ट आपका जैसे physics, chemistry, electronic, computer science and computer science and statistics, इसमें से एक होना चाहिए। जो बीए ऑनर्स वाले हैं जिन्होंने मैथ से किया है या बीए बीएससी किया है किसी भी सब्जेक्ट से, math are not eligible for the post of TGT math, ठीक है, तो टीजीटी मैथ्स के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। काउंसलर के लिए एमए या एमएससी psychology में plus regular one year graduate diploma in guidance and counselling में, या फिर आपने एमए या एमएससी या एमकॉम किया हुआ है, बीएड किया हुआ है या एमएड किया हुआ है और साथ में एक साल का पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है गाइडेंस एंड काउंसलिंग में, तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या केवल बीए या बीएससी psychology से हैं और साथ में सर्टिफिकेट है डिप्लोमा इन काउंसलिंग में, तो भी अप्लाई कर पाएँगे। उसके बाद बैंड मास्टर के लिए जो है यहाँ पर ट्रेनिंग चाहिए होता है, तो जितने भी टीजीटी में सब्जेक्ट हैं सभी में जो है बीएड कंपलसरी है और साथ में सीटेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए। दूसरा जो है हम देख लेते हैं यहाँ पर एज, इन्होंने कहा है कि एज जो है 21 से लेकर 35 वर्ष तक की होनी चाहिए। ए बी सी डी, जो ए बी सी डी में देख लें आप, जैसे कि TGT social science, TGT general science, physics, TGT maths, ठीक है, इनके लिए और काउंसलर के लिए भी। बाकी जो है उनके लिए एज 18 से लेकर 50 वर्ष रखी गई है। सैलरी आप देख लें, ए बी सी डी जितने भी टीजीटी के सब्जेक्ट हैं काउंसलर पोस्ट के साथ में, तो यहाँ पर आप सैलरी देखें, फिक्स्ड सैलरी रहेगी मंथली 44,900 पर मंथ जो है आपकी सैलरी रहने वाली है। उसके बाद जो है जो सेक्शन ई है उसके लिए 29,200 रहेगी, एफ और जी के लिए 19,900 रहेगी। तो ई में जो है क्या था, ई में बैंड मास्टर, ठीक है, और एफ और जी में वार्ड बॉय एंड मैट्रॉन की। मैट्रॉन के लिए केवल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं। अब जो है अप्लाई कैसे करना होगा तो ये हम देखेंगे। दूसरी vacancy पहले चेक कर लेते हैं, सैनिक स्कूल झांसी। तो यहाँ पर भी जो है आप लोगों को रनिंग में दिखाई दे जाएगा, अनाउंसमेंट सेक्शन में आप लोगों को नोटिफिकेशन दिख जाएगा। झांसी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। पीजीटी इंग्लिश की vacancy है, पीजीटी कंप्यूटर साइंस की है, पीजीटी मैथ्स की है, पीजीटी बायोलॉजी, पीजीटी केमिस्ट्री की, फिजिक्स की, साइंस, सोशल साइंस, ये vacancy है।
टीजीटी सोशल साइंस है, ठीक है, बाकी पीजीटी की है। पीजीटी में जो है मास्टर डिग्री होनी चाहिए, बीएड होना चाहिए। 21 से लेकर 40 ईयर तक के कैंडिडेट जो है यहाँ पर एलिजिबल हैं। 40,000 आपकी सैलरी रहेगी, ठीक है, पीजीटी के लिए। दूसरा टीजीटी के लिए झांसी में जो vacancy आई है तो यहाँ पर ग्रेजुएशन या फिर चार साल का आपने बीएससी बीएड किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सभी में जो है टीजीटी के लिए सीटेट मांगा ही जाता है। सोशल साइंस के लिए ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ में, साथ में बीएड और सीटेट paper टू। इसमें जो है आप ध्यान रखें, आ, वैसे तो सीटेट ही मांगा जाता है, बट झांसी सैनिक स्कूल में जो vacancy है इसमें एस टेट, आपके राज्य का जो टेट है उसे भी इन्होंने मान्य कर दिया है, ठीक है। तो सेंट्रल में सी टेट चलता है, स्टेट गवर्नमेंट जो है वो एस टेट करवाती है, तो यहाँ पर सी टेट और एस टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं। मोस्टली जो है सैनिक स्कूल में केवल सी टेट ही मांगा जाता है। टीजीटी के लिए एज इन्होंने 21 से 35 ईयर और सैलरी टीजीटी के लिए 32,000। अब जो है दोनों में देख लेते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले जो है हम देख लेते हैं तिलैया की जो vacancy है झारखंड की, आपको क्या करना है, application format can be download. आप लोगों को इस मेन वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्मेट डाउनलोड करना है और उसके बाद में डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है जनरल और ओबीसी कैटेगरी को 400 का, एससी एसटी को 250 का। किस नाम से बनवाना है, प्रिंसिपल सैनिक स्कूल तिलैया, ठीक है, State Bank of India Sainik school Tilaiya branch, code दिया हुआ है 3502। उसके बाद जो है 16 मार्च से पहले आप लोग अप्लाई कर दें, यहाँ पर लिखा हुआ है last date 16 मार्च 2024। date आप बिल्कुल ध्यान में रखें, कई कैंडिडेट जो है वीडियो बाद में देखते हैं, फिर अप्लाई करने के बारे में सोचते हैं और अप्लाई नहीं हो पाता है तो कमेंट में लिखते हैं कि कैसे अप्लाई होगा। तो वीडियो रेगुलर देखा करें ताकि आपके सब्जेक्ट की जब vacancy निकलती है तो समय पर आप लोग आवेदन कर सकें। यहाँ पर जो है रिटन test, स्किल test और इंटरव्यू रहेगा, ठीक है। एड्रेस जो है क्या रहेगा, तो सैनिक स्कूल तिलैया झारखंड, या ऊपर से भी जो है ले सकते हैं, post office Tilaiya dam, district Koderma, Jharkhand eight two five four one three. Jhansi की जो vacancy है उसमें जो एड्रेस है वो क्या रहने वाला है, तो एड्रेस आप लोग सबसे ऊपर से ही नोट डाउन कर लेंगे, सैनिक स्कूल झांसी उत्तर प्रदेश, ठीक है। और यहाँ पर देख लेते हैं कोई फीस वगैरह, last date दी हुई है, last date है 23 मार्च 2024। यहाँ पर केवल जनरल और ओबीसी के हंड्रेड रुपीज लग रहे हैं, एससी एसटी के फिफ्टी रुपीज हैं, बस इतना ही है, ठीक है।
और डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है आप लोगों को। By hand application will be will not be accepted. आप लोग स्कूल में जाकर सबमिट नहीं करवा सकते हैं, पोस्ट ही करना होगा। Application for the post of किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर जरूर लिखें। ये जो है मेन वेबसाइट का लिंक है Sainik school Jhansi dot com. Written exam होगा, स्किल test होगा, प्रैक्टिकल test रहेगा और इंटरव्यू रहेगा। ये नीचे ही एप्लीकेशन फॉर्मेट आप लोगों को मिल जाएगा सैनिक स्कूल झांसी का, ठीक है। तो ये दोनों ही राज्यों की जो vacancy निकाली गई है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है, तो ऐसा नहीं सोचना है कि कॉन्ट्रैक्चुअल vacancy है तो इसको जो है इग्नोर कर दे। जो भी कैंडिडेट जा सकते हैं बिल्कुल चले जाएँ, काफी अच्छा रहता है आप लोगों के लिए। अगर आप यहाँ पर सिलेक्शन पाते हैं, फोर्टी थाउजेंड तक SALARY आप लोगों की यहाँ पर रहती है और काफी अच्छी है, ठीक है। तो सैनिक स्कूल तिलैया की vacancy हमने देखी, दूसरी vacancy हमने सैनिक स्कूल झांसी की देखी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.